या जॉब करते हैं तो कितना मुश्किल होता है पैसा हाथ में आना लेकिन हॉस्पिटल में बही मुश्किल से कमाया हुआ पैसा हाथ से बालू की तरह निकल जाता है फिर भी हम सभी अस्पताल में जितना पैसा मांगा जाता है खर्च करते हैं अगर किसी के पास पैसा नहीं ह बेखी जाती है। हॉस्पिटल में कुछ पैसा एडवांस के तौर पर भी जमा किया जाता है। हमने भी वही सब किया। हमें भी दवाईयां लाने के लिए कहा गया। आजकल हर हस्पिटल का अपना मेडिकल स्टोर होता है सो यहां भी था हमने दवा ली और हमारा जो पहला विल बना वे था 8,399 रुपए का हमने अपनी जेव से इतने रुपए निकाले और देना चाहा तो पता चला कि हमें तो सिर्फ 4,620 रुपए ही देना है क्या आपके इसा कभी हुआ है कि आपने 8,300 रुपए की दवाईयां खरीदी हों और किसी अस्पताल ने आपको 4,600 रुपए ही लिये हों शायद नहीं हमारे साथ भी पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था अब यह बिल देखिए दवाओं की कुल कीमत है 8,399 रुपए जिसके नीचे लिखाय डिसकाउंट 3,748 रुपए नेट अमाउंट है 4,600 रुपए जिसका वुक्तान हमें करने के लिए कहा गया ऐसे हमारे पास और भी कई विल हैं हमने 5 तिन एडमिट रहने के दोरान वहां से कई वार दवाईयां खरीदी और हर विल पर हमें चूट मिली सबसे बड़ी बात य गया है और आप यह जानकर हरान होंगे कि डिसकाउंट का प्रतिशत 2,4 या 10 प्रतिशत नहीं है यह बहुत ज्यादा है कुछ सर्जिकल और इंजेक्टेवल में डिसकाउंट 91 परसेंट यानि 90 प्रतिशत तक हैं और जितने भी पेशेंट वहां एडमिट हैं सबको इसका ल फिर उन्होंने हमें बताया कि क्यों उनके अस्पताल में इतना डिसकाउंट दिया जाता है उन्होंने हमें समझाया कि MRP का खेल क्या होता है एक उधारन के तोर पर उन्होंने बताया कि एक इंजेक्शन 270 रुपे का आता है और उस पर MRP आती है 1000 रुपे उन्होंने कहा कि म मेरा मन नहीं माना कि मैं 270 रुपए का वाई इंजेक्शन अपने पेशेंट को 1000 रुपए में बेच दू। मैं डॉक्टर हूँ, मुझे अपनी फीस और मेरे होस्पिटल की दूसरी सेवाओं का चार्ज मरीज से लेना है। 270 रुपए का इंजेक्शन 1000 में नहीं बेचना। ये बात तो हुई डॉक्टर संजे कुमार के नेतिक मूल्यों की। अब यहाँ सवाल ये है कि दूसरे ज्यादतर अस्पतालों के मालिकों ने क्या अपना जमीर बेच दिया है। बेबी गेस्ट्रों के अरस्पताल के डॉक्टर संजे कुमार की तरह ये क्यों नहीं कहते कि हमें भी अपनी सर्विसेज का पैसा ही मरीज से लेना है। वे क्यों नहीं कहते कि 270 रुपए का इंजेक्शन 1000 में हम नहीं बेचेंगे। दूसरा सवाल ये है कि आखिर दवा कंपनियों द्वारा इतनी MRP लिखी ही क्यों जा रही है। इनको किसने अधिकार दिया है दवाओं पर इतनी ज़्यादा MRP लिखने का। और आखिर में सबसे बड़ा सवाल ये है कि हमारी सरकार, हमारा स्वास्ति विबाग, हमारे प्रधान मंत्री और स्वास्ति मंत्री क्या कर रहे हैं। वे इस बात का संग्यान क्यों नहीं लेते। क्या दवा कंपनियों द्वारा लिखी जा रहे हैं MRP पर अंकुष लगाना नोट बंदी या धारा 370 हटाने से ज़्यादा कठिन काम है। क्या इसे बहवार में लाना GST लागू करने से ज़्यादा मुश्किल है। अगर नहीं तो फिरक्यों दवा कंपनियों को इतनी छूट दे रखी है। उन्हें इस बात को संग्यान में लेना ही चाहिए और जल्दी से जल्दी MRP पर अंकुष लगाना चाहिए। जब तक ऐसा नहीं होता है तब तक आपको और हमें अपनी आवाज उठानी ही पड़ेगी और ये इतना मुश्किल भी नहीं है। हम सबको बस इतना करना है कि अगर 270 रुपय का इंजेक्शन हमें 1000 रुपय में दिया जा रहा है तो हमें कहना है भीया 300 लगा लो चलो भीया 400 ले लेना। इसके साथ ही एक काम और करना है और वो ये है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है। धन्यवाद।